Good morning class. So students now start the chapter is 13 mapping and neighborhood. So open the page number is 92. Okay. So previous class I have explained the chapter is half chapters. Okay. So now start the important of a map. तो सबसे पहले आप देखिए मैप के बारे में हमने बात की थी कि मैप जो है हमें क्या क्या शो करता है, किस तरह से हम अपनी डायरेक्शंस बता सकते हैं, लोकेशन दे सकते हैं, है ना। तो इस तरह से आप बताएंगे इम्पॉर्टेंट ऑफ मैप। ये तो था कि आप अपने घर की लोकेशन देते हैं, है ना, कि आपका घर कहाँ है। तो इस तरह इसको बड़े लेवल पे भी यूज़ किया जाता है। ये खाली आपका छोटा नहीं बताया जाता है कि किसी को हमारे घर की लोकेशन चाहिए, है ना, तो आप आ सकते हो, इस तरह से नहीं है। अब हम इसको बात करेंगे कि मैप जो है वो किस टाइप के रेडी किए जाते हैं। जब आप बड़ी क्लासेस में जाएंगे तो आप इसके बारे में पढ़ेंगे। देखो टू टाइप्स ऑफ मैप्स होते हैं, political map and second thing physical map. तो पॉलिटिकल मैप देखेंगे, ये देखो आपने ये मैप देखे हुए हैं। तो इसके अंदर क्या होते हैं, हमारे सारे इंडिया का ये पॉलिटिकल मैप है। इसमें सभी स्टेट्स के बारे में बताया जाता है, ठीक है, कि कौन सा स्टेट कहाँ पर है, कौन सी साइड पे पड़ता है, है ना। तो अब जो है फिजिकल मैप के अंदर क्या होता है, फिजिकल मैप के अंदर एक बार देखो आप फिजिकल मैप, इसमें हमारा इंडिया कहाँ है, इधर शो हो रहा है ना। तो फिजिकल मैप के अंदर हम ये शो करते हैं कि कितने हमारे माउंटेन्स हैं, कितनी रिवर्स हैं, कहाँ कहाँ लेक्स हैं, कहाँ कहाँ ओशियंस हैं। तो इन सब के बारे में हमें फिजिकल मैप में पता चलता है। तो देखो अभी हमने बात किया था लास्ट क्लास के अंदर कि जहाँ ग्रीन ग्रीन शो होता है उसका मतलब क्या होता है, ग्रीन हमें फॉरेस्ट के लिए शो करना होता है और ट्रीज़ के लिए शो करना होता है। तो इसी तरह जो माउंटेन्स होते हैं उसके लिए हम ब्राउन कलर यूज़ करते हैं, ठीक है। जो रिवर्स होती हैं, लेक्स होती हैं, तो उसके लिए हम ब्लू कलर यूज़ करते हैं, क्योंकि वाटर का कलर कैसा दिया गया है, ब्लू, ठीक है। तो देखिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। Maps are useful for finding direction to a place. There are different kinds of maps. A political maps. Political map shows the boundaries of the countries and the location of cities, town and villages. तो देखो ये हमारी बाउंड्रीज दी होती हैं, ये बाउंड्रीज होती हैं जो साइड की हैं, ठीक है। ये बाउंड्री साइड जो है इंडिया जो है हमारे इस बाउंड्री के अंदर अंदर हमारा इंडिया है। इंडिया के बाहर की ये जो कंट्रीज़ है कौन कौन सी इंडिया की बाउंड्री के साथ टच हो रही हैं, ठीक है। तो बाउंड्री क्या हुई हमारी, ये जो बाउंड्री है, ठीक है, और इसके साइड की बाहर की कंट्रीज़ हैं, वो इंडिया की कंट्री नहीं है। जैसे देखो ये रहा चाइना, है ना, इस साइड पाकिस्तान है, तो बाहर की जो साइड है वो हमारी कंट्रीज़ हैं, ठीक है। तो अंदर क्या होता है, इंडिया के अंदर हमारे सभी स्टेट्स दिए होते हैं, है ना। उन स्टेट्स के अंदर विलेजेस होते हैं, सिटीज़ होती हैं। तो इस तरह से हम इसकी मैपिंग करते हैं, ठीक है। तो देखो जहाँ हम रहते हैं दिल्ली में, दिल्ली देखो मैप के अंदर कितना छोटा सा दिखाया हुआ है, है ना। तो इस तरह से राजस्थान है, राजस्थान का एरिया कितना बिग एरिया है, गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तो इस तरह के ये स्टेट्स होते हैं। बट हम कहाँ रहते हैं, दिल्ली में, ठीक है। तो ये हम कहाँ पे शो कर सकते हैं, कहाँ हमें दिखता है, पॉलिटिकल मैप में। क्या क्या boundaries of the countries and location of the cities, town and villages. And next is the physical map. Physical map shows the mountains, river, lakes and oceans. Some maps show the population of the place of our pattern of the temperature, our rainfall of place. Neighborhood map show the location of different places in the neighborhood. तो देखो कुछ मैप्स के अंदर ये भी बताया जाता है कि कौन-कौन से स्टेट्स के अंदर कितने कितने सेंटीमीटर रेनफॉल होती है। तो ये थोड़ा भी आपके लेवल का नहीं है, थोड़ा बिग लेवल का है। जब आप आगे पढ़ेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि कौन-कौन से स्टेट का टेम्परेचर है, तो वो भी किस में दिखाया जाता है, फिजिकल मैप में, ठीक है। पॉपुलेशन जो है वो भी फिजिकल मैप में, और रेनफॉल कौन से स्टेट कौन सी कंट्री में कितनी रेनफॉल होती है वो भी हमें फिजिकल मैप में पता चलती है, ठीक है। तो देखिए map are also very useful to pilots and sailors. Do you know how why? कैसे? क्योंकि सॉलर्स जो होते हैं, सॉल्डर्स होते हैं, उनको भी क्या चाहिए होती है, पूरी लोकेशन चाहिए होती है, कहाँ का कैसा टेम्परेचर है, कैसा फॉरेस्ट एरिया है, कहाँ कहाँ रिवर आएगी। तो वो जब जाते हैं जिस प्लेस पर वो होते हैं, जहाँ भी उनकी ड्यूटी होती है, तो वो लोगों को कैसे पता चलता है, मैप के थ्रू पता चलता है। इसी तरह पायलट जो होते हैं, पायलट्स जो होते हैं, जो एरोप्लेन चलाते हैं, प्लेन्स चलाते हैं, तो उनको भी क्या पता, कैसे पता चलेगा, मैप के थ्रू ही पता चलता है, ठीक है। अब मैपिंग का क्लासरूम, अगर हम क्लासरूम के अंदर अपने मैपिंग की बात करते हैं तो देखिए किस तरह से, to draw a map of your classroom you need a keep a few things in mind. अपने माइंड के अंदर आपको थोड़ी बहुत सी थिंग्स, चीज़ें याद रखनी होगी, जैसे what is the shape of your classroom, आपकी क्लासरूम की शेप कैसी है, स्क्वायर शेप में है, रेक्टेंगल शेप में है आपका क्लासरूम, वो थोड़ा आपको माइंड के अंदर रखना होगा। Where is the teacher desk, teacher का डेस्क कहाँ पर है, एंट्री गेट में है या फिर वहाँ दूसरी साइड पर है जहाँ एंटर करते हैं, आपकी राइट साइड पर है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा माइंड में रखना होता है। Black board place, black board का जगह कहाँ पर है, how many tables and chairs are in there in the how many रोज़, कितनी रोज़ के अंदर कितने टेबल्स आए हुए हैं, कितनी रोज़ है, थ्री रोज़ है, फोर रोज़ है, है ना। तो उसके अकॉर्डिंग डेस्क को डिस्ट्रीब्यूट करना। How many fans and lights are there in your classroom and what is the total number of doors and windows in their positions. आपको देखनी है कितनी उसके अंदर विंडो है, कितनी डोर्स लगे हुए हैं क्लासरूम के अंदर। ये हम क्या कर रहे हैं, क्लासरूम की मैपिंग कर रहे हैं, अभी सिर्फ छोटे लेवल पे मैपिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए, it is also important to understand how to some how to some object would you like to when viewed from the top side bottom, it will look different from the different position. ठीक है, आप जिस पोजीशन पर खड़े होते हैं उस पोजीशन पर उसकी पोजीशन बिल्कुल चेंज हो जाएगी। अगर आप एंट्री गेट पर खड़े हैं तो आपके राइट साइड पर क्या आएगा, स्टूडेंट के डेस्क आएंगे, लेफ्ट साइड पर टीचर का आप डेस्क आएगा, ब्लैक बोर्ड आएगा, है ना। तो अगर हम दूसरी साइड पर खड़े होंगे तो लोकेशन हमारी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। तो इसके अंदर पोजीशन भी मैटर करती है। आप जिस साइड खड़े होते हो, तो जैसे इस मैप के अंदर बताया था ना, देखो इस मैप में बताया था वो कहाँ खड़ा है, अपना फेस स्कूल के सामने है, ठीक है। तो उसकी लेफ्ट साइड की उसने लोकेशन बताई थी। तो आप भी इसी तरह क्लासरूम की अगर मैपिंग करते हैं तो इसी तरह से आपको बताना होगा कि कहाँ कहाँ पे आपकी कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। सबसे पहले लोकेशन कहाँ से स्टार्ट हो रही है, लेफ्ट साइड से या राइट साइड से, ठीक है। तो देखिए आपका चैप्टर फिनिश है। तो इस चैप्टर की आप दोनों वीडियो को बहुत अच्छे से देखेंगे और अपने आप इस चैप्टर की रीडिंग करेंगे। Okay, good bye.